नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों, जितने भी आईपीओज आए थे उन सब का जो GREY MARKET PREMIUM है, यानी कि जितने ऊपर वो लिस्ट होते हैं, उनमें बड़ी गिरावट हमको देखने को मिल रही है। SHAYM METALICS लगभग 40% टूट चुका है, यहाँ पर जो प्रीमियम था। SONA BLW प्रिसीजन लगभग 60% यहाँ पर प्रीमियम कम हुआ है। दुडला डेयरी में भी आपको लगभग लगभग 35% के आसपास का प्रीमियम कम होता हुआ नजर आएगा। किम्स आईपीओ यहाँ पर वही कह सकते हैं, यहाँ पर भी बिल्कुल फ्लैट है, लेकिन फिर भी यहाँ पर वैसे भी प्रीमियम ज़्यादा नहीं था। तो जितने भी आईपीओज लॉन्च होने वाले हैं सभी में जो प्रीमियम है वो बहुत बुरी तरीके से कम हुआ। क्या इससे हमको डर जाना चाहिए? हम आपको समझाएंगे। पहले भी मैंने आपको बताया है कि कंपनियां आपको किस तरीके से चूज करनी चाहिए और कौन सी कंपनी आपको रखनी चाहिए। बहुत से लोग बोल रहे हैं कि IPO STATUS आया कि नहीं। देखो, अभी आपको स्टेटस जो है नहीं अवेलेबल कराया गया है इनके रजिस्ट्रार के द्वारा, लेकिन जैसे ही आएगा आप उनको उनकी वेबसाइट से जाकर चेक कर सकते हो। आ, दोनों चीज़ें वेबसाइट पे अपडेटेड हैं, आप जाकर चेक कर सकते हो। नीचे लिंक है निफ्टी इंडिया डॉट इन, या आप खुद भी खोल सकते हो। उसके बाद चाहे एनएसई इंडिया की वेबसाइट से, चाहे बीएसई इंडिया की वेबसाइट से, चाहे रजिस्ट्रार की वेबसाइट से। रजिस्ट्रार की वेबसाइट कभी-कभी सर्वर डाउन हो जाता है यहाँ पर, तो आप बीएसई इंडिया या एनएसई इंडिया का यूज कर सकते हो। रजिस्ट्रार पे चेक करना आसान होता है, तो SHAYM METALICS भी आप चेक कर सकते हो, SONA BLW प्रिसीजन भी चेक कर सकते हो। अभी तक आया नहीं है एज ऑफ नाउ, लेकिन जैसे ही आता है आप जाकर चेक कर सकते हो। अगर आप ये वीडियो लेट देख रहे हो तो निफ्टी इंडिया डॉट इन खोल लीजिएगा या फिर लिंक नीचे है, यूज कर लीजिएगा। अब चलते हैं, ये जो प्रीमियम कम हुए हैं इसका कारण जानते हैं। आप बाजार को देखिए, बाजार ऊपर के लेवल पे स्टेबल थी, आईपीओ आया, उसके बाद उसी मूड माहौल में हम आईपीओ अप्लाई करते हैं। और देखो, जब भी बाजार ऊपर जाती है सेंटीमेंट पॉजिटिव होता है और एक बुल रन में पॉजिटिव सेंटीमेंट मिल जाए तो आईपीओ वालों की मौज ही मौज रहती है। मैं थोड़ा सा दंग हूँ, किम्स का आईपीओ जो है डिमांड पा गया, वहां पर आ, सबसे बड़ा एडवांटेज उनको बुल रन और सेंटीमेंट का मिला। लेकिन पिछले 2-3 दिनों में सेंटीमेंट थोड़ा सा डर वाला बन रहा है। वो तो भला हो आज की बाजार का जिसने हमको नीचे से बहुत तगड़ी रिकवरी दिखा दी, वरना ये जो प्रीमियम है वो और तेजी से कम हुआ होता। ठीक है, अब सबसे ज़्यादा जो रिक्वेस्ट आ रही है SHAYM METALICS पे, क्योंकि इसमें बहुत लोगों ने अप्लाई किया है। अगर कोई आईपीओ मस्ट अप्लाई होना चाहिए था तो वो था SHAYM METALICS। यहाँ पर चांसेस कम है मिलने के, लेकिन अगर मिलता है तो हमको 20-25% का गेन जो है वो मिलने की संभावना दिखा रहा था। लेकिन दिक्कत क्या आई, मेटल इंडेक्स को आप जाकर देखोगे तो आपको फिर से वहां पर वही चीज़ देखने को मिलेगी, एक डर का माहौल बना, गिरावट आई, पैनिक सेलिंग आई, आप देख सकते हो नीचे से रिकवरी आई और ये एक अच्छी चीज़ है। अब हमारे लिए बेस्ट केस सिनारियो ये होगा कि कल मेटल इंडेक्स ठीक ठाक रहे, उसके बाद जो निफ्टी है ये भी ऊपर जोन पे ही स्टेबिलिटी दिखाए। अगर निफ्टी 15,700 के ऊपर रहती है, मेटल इंडेक्स स्टेबल रहता है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि जो हमारे आईपीओज हैं, चाहे वो SONA BLW प्रिसीजन हो, चाहे SHAYM METALICS हो, इन सबको एक स्टेबिलिटी मिलेगी। क्योंकि कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि SONA BLW प्रिसीजन जो है वो डिस्काउंट पे लिस्ट हो सक-, हो सकता है, SHAYM METALICS सिर्फ 100 रुपये के प्रीमियम पे लिस्ट होगा, किम्स भी डिस्काउंट पे लिस्ट हो सकता है, डुडला डेयरी 40-50 रुपये। अब ये आ, कुछ ग्रुप्स में सर्कुलेट हो रहा है। बाकी आपको एक चीज़ बहुत ध्यान से याद रखनी है, GREY MARKET PREMIUM पे हम आंख बंद करके भरोसा नहीं कर सकते, ये सिर्फ एक इंडिकेशन है। अब यहाँ पर कौन सी कंपनी अगर डिस्काउंट पे लिस्ट हो गई या अगर हमको रखना है लॉन्ग टर्म के लिए तो रखनी चाहिए। देखो SHAYM METALICS, बहुत लोग कह रहे हैं कि ठीक है हर जगह अप्लाई करना चाहिए, लेकिन SHAYM METALICS से बढ़िया मैनेजमेंट मुझे SONA BLW प्रिसीजन का लग रहा है। मैं सिर्फ अपना पर्सनल ओपिनियन दे रहा हूँ, लेकिन ये अच्छे मैनेजमेंट होने की फीस इतनी ज़्यादा वसूलेंगे ये मुझे डाइजेस्ट नहीं हुई चीज़। आप इतना महंगा शेयर लेकर आओगे बाजार में, आप ही के पीयर्स अवेलेबल हैं तो हम उनको क्यों ना खरीदें, इसीलिए यहाँ पर प्रीमियम बिल्कुल नहीं है। ये स्टॉक अगर सस्ता होता है मुझे बहुत पसंद है, मैं इसको रखूंगा अपने पास, लेकिन महंगा बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा महंगा है, मतलब हद है। बुल रन का फ़ायदा उठाओ, लेकिन SONA BLW प्रिसीजन से थोड़ा थोड़ा। ये तो मजाक की बात हो गई, कंपनी पसंद है, प्राइस नहीं पसंद है। और यहाँ पर जो अभी हमको साइकिल रिवर्स होती दिखाई दे रही थी मेटल्स की, वो इंटैक्ट है, प्लस जो ये गिरावट आई है वहाँ पर कुछ स्टॉक्स ऐसे ही अवेलेबल हो गए सस्ते में, इसीलिए यहाँ पर प्रीमियम गिरा है। लेकिन ये कंपनी भी धूम धड़ाका करने के लिए तैयारी बना सकती है, तो जिनको भी मिले वो stop loss, trailing stop loss के साथ इसको होल्ड भी कर सकते हैं। बाकी आईपीओ का रूल यही होना चाहिए, अगर आपको आपकी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक 10, 15, 20, 25, 50% मिल गया तो आप एग्जिट कीजिए प्रॉफिट लेकर के। डिस्काउंट पे लिस्ट होता है तो भी आपको एग्जिट करना चाहिए अगर आप लिस्टिंग गेन्स के लिए अप्लाई किए थे। बाकी लॉन्ग टर्म के लिए आप इतना महंगा शेयर अगर अप्लाई करते हो आईपीओ में तो आप मार्केट पे ट्रस्ट करके अप्लाई कर रहे हो। जैसे कि मैंने मार्केट पे ट्रस्ट करके SONA BLW प्रिसीजन में अगर अप्लाई किया है तो मुझे ये उम्मीद है कि अगर यहाँ मुझे 15-20 रुपए का भी प्रीमियम मिल गया, that will be well and good, और वही मुझे चाहिए। बाकी जिस तरीके से यहाँ प्रीमियम घटा है, अगर बाजार आज नेगेटिव बंद होती तो बहुत ज़्यादा चांसेस थे किम्स और SONA BLW प्रिसीजन डिस्काउंट पे ही लिस्ट होते, लेकिन अभी मूड माहौल बदल रहा है। Let's hope for the best की चीज़ें हमारे लिए पॉजिटिव वे में आएँ और SHAYM METALICS और डुडला डेयरी कम से कम एक धूम धड़ाके वाली लिस्टिंग हमको करके दें, धूम धड़ाके वाली लिस्टिंग गेन्स हमको प्रोवाइड करें। अभी IPO STATUS नहीं आया है, जैसे ही आएगा आप उसको जाकर नीचे लिंक है वहाँ से चेक कर सकते हो। प्रीमियम कम हो रहा है, याद रखिएगा। जितनी ये चारों कंपनियां जो आई हुई हैं, चारों अपने आप में एक से बढ़ के एक हैं। मैंने आपको नंबरिंग भी करके बताई हुई है, बस कुछ बहुत महंगी आ गई हैं जिस जिससे आपको थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। बाकी मार्केट है, इतनी डायनामिक होती ही है। एक रुपये वाला सामान दस में बिकता है, दस रुपये वाला सामान दो रुपये में बिकता है। मार्केट का यही हाल चाल है। साठ परसेंट तक प्रीमियम गिरा है, वही प्रीमियम बढ़ भी जाएगा अगर बाजार स्टेबल हुई, पॉजिटिव चली तो। Let's hope for the best कि निफ्टी और मेटल इंडेक्स कम से कम स्टेबल रहें और SONA BLW प्रिसीजन के लिए ऑटो इंडेक्स आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बाकी चीज़ें तो डिमांड एंड सप्लाई पे ही खेली जाएंगी जब इनकी सबकी लिस्टिंग होगी। तो कोई सवाल सुझाव नीचे बताइएगा, हम मिलेंगे फिर से। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, आप क्या सोचते हो जरा वो भी नीचे बताना। क्या आप महंगे शेयर को लंबे समय के लिए रखना चाहोगे कोई, या सस्ते होने का इंतजार करना ही बेस्ट ऑप्शन रहता है, बताइएगा। नमस्कार।